C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है रेडियो बाल पत्रे का रंगोली रंगोली में आज सुनते हैं कारिक्रम नई सहस्राब्दी का आगमन एक दिन की बात है विर्णा के पिता रामेश्वर प्रसाद जी घर के आंगल में समाचार पत्र पढ़ रहे थे कि तभी विर्णा अपने मित्रों के साथ आई और बोली बाबुजी बाबुजी अरे विर्णा आओ बिटा आओ चाशे जी नमस्ते अरे नमस्ते नमस्ते आओ अखिर इधर इधर बटो तुम में पास दोपे सुरेश तुम इधर बटो और मैं बैटती हूँ अपने प्यारे प्यारे बाबुजी के बिलकुल पास अरे क्या बात है आज बाबुजी की बड़ी प्रसंसा की जारी है जेब खर्च बढ़वाना है क्या जेब खर्च नहीं बढ़वाना बलकी आपकी जेब हलकी करनी है क्या बचला बहीं मैं समझा नहीं बाबुजी ये तो आप जानते ही है कि सन 1999 अब समाप्थ हो रहा है जानता हूँ फिर हम लोग नए साल के जश्न की तैयारी कर रहे हैं जी हाँ और उसके लिए हम करना चाहते हैं एक समारो जिसके लिए हम चंदा जमा कर रहे हैं और शुरुवात आज आप से हो रही है तो नए साल के जश्न की तैयारी है चाचा जी नहे साल्ब के जश्न की तयारी यानि के 21 सदी के आगमन की तयारी और चाचा जी 21 सदी शुरू हो रही है एक जन्वरी सन 2000 से अरे भई 21 सदी एक जन्वरी सन 2000 को शुरू नहीं हो रही है तो कब शुरू हो रही है 21 सदी 21 सदी शुरू होगी एक जनवरी सन 2001 से और इसी दिन शुरू होगी नई सहस्राब्दी सहस्राब्दी समझते हो ना जी चाचा जी सहस्राब्दी यानी मिलेनियम यानी सन 2000 के बाद तीसरी सहस्राब्दी की शुरुवात होगी उसी को नए मिलेनियम की शुरुवात कहा जा रहा है क्यों बाबू जी है बिटा बिल्कुल ठीक कहा तुमने लेकिन चाचा जी आप तो कह रहा है थे कि नई सहसराब्दी की शुरुवात होगी एक जनवरी सन 2001 से मगर वो कैसे वो कैसे का भी जवाब देता हूँ पहले यह बताओ आज जो कैलेंडर हम इस्तेमाल में लाते हैं वो कौन सा है ग्रेगोरियन कैलेंडर इसे ग्रेगोरियन कैलेंडर क्यों कहा जाता है बताओ यह कमसे प्रशलन में है जहां तक मैंने पढ़ा है चाचा जी प इरवे पोप ग्रिगोरी ने सन 1582 में, हाँ, 1582 में इस कैलेंडर की रशना की। यह सच है। लेकिन क्या इसका मतलब यह हुआ कि सन 1582 से पहले कैलेंडर था ही नहीं। नहीं बाबुजी, कैलेंडर तो था, मैंने पढ़ा है। हाँ, जूलियन कैलेंडर। ठीक कहा, जूलियन कैलेंडर। दरसल जूलियन कैलेंडर में दोश था। इसलिए क्या बाबुजी। इसलिए सोल्वी शताबदी में पोप, ग्रिगोरी और कुछ वैज्यानिकों की समीथी ने मिलकर इस दोश को ठीक करते हुए एक नए कैलेंडर का निर्मार किया। जिसे आज तक हम प्रियोग मिलाते हैं। बाबुजी, अभी तक आपने ये नहीं बताया कि कैसे एक जैन्वरी सन 2001 से नई सहस्राबदी की शुरुवात होगी। बताता हूँ, बताता हूँ बच्चों, वास्ता में जब सन 1582 में ग्रेगोरियन कलेंडर की रचना हुई, तभी से काल की नियमबद गिन्थी शुरू हुई। इस गिन्थी में इस्वी सन का आरंभ एक जन्वरी सन 0000 से नहीं, बलकि एक जन्वरी सन 00001 से माना गया। इस इसाब से इस सहस्राबदी का अंत होगा 31 दिसंबर सन 2000 को, और नई सहस्राबदी की शुरुवात होगी एक जन्वरी सन 2000 एक से। बाबु जी, अपनी बात खोल कर समझाइए। अहाँ, चाचा जी। अरे भई, तुमने सुपरसिद्धिक हगोल शास्त्री प्रफेसर जैन्त विश्म नारलेकर का नाम सुनाया ना। अहाँ, जी बाबु जी। अचा, उन्होंने इस बात को जिस तरह से समझाया है, मैं भी उसी तरह से समझाने की कोशिश करता हूँ। तो सुनो, मालो, तुम्हारे पास 21 रुपए के 200 पैसे हो, और तुम्हें कहा जाए, कि ग्रिगोरियन केलेंडर के पहले वर्ष से लेकर, 21 सजी के आखरी वर्ष तक, एक एक पैसा गुल्लक में डालते जाओ, तो सन 1999 तक, बीसमें रुपए में से एक पैसा बच जाएगा, बाबु जी, आपने कहा कि मानलो हमारे पास 21 रुपए हो, यानी 21 सौ पैसे, बेलकुल ठीक, फिर आपने ये कहा कि ये 21 सौ पैसे, ग्रिगोरियन केलेंडर के पहले वर्ष से हर वर्ष, एक एक पैसा हम गुल्लक में डालें, तो अब तक हमने डाले 1999 पैसे, बेलकुल ठीक, और सन 2000 में हम डालेंगे 20 रुपए का आखरी पैसा, बिलकुल बिलकुल ठीक, और इस प्रकार 21 रुपए के पहले पैसे की बारी कब आएगी, सन 2001 में, शाब बाश शाब बाश बच्चो, तो इस तरह से अब बताओ, कि नई सहस्रादी की शुरुआत कब होगी, एक जनवरी सन 2001 में, ठीक, बिलकुल ठीक, चाचा जी, आपकी बाश चित से ये बात साफ हो गई है, कि नई सहस्रादी की शुरुआत होगी, एक जनवरी सन 2001 से, बिलकुल, बिलकुल, अरे हाँ बिड़ा, मैं तो भूली किया बातों बातों में, तुमने बाबुजी को बताया कि नई, क सहसरादी के स्वागत में, तुमने एक कविता भी लिखी है। हाँ बाबु जी मैंने कविता भी लिखी है अरे भई कवित्री जी तु किस बात कीजे ने सुना दो कविता हाँ बाबु जी कविता है देखो अंत हो रहा है बीस्वी शताब्दी का देखो अंत हो रहा है बीस्वी शताब्दी का देखो द्वार खुल रहा है नई सहस्राब्दी का स्वागत है स्वागत है नई सहस्राब्दी का स्वागत है अब तक जो अनागत है उस नई सहस्राब्दी का स्वागत है स्वागत है नई सहस्राब्दी का स्वागत है नहीं सहस्राब्दी का स्वागत है स्वागत है दोस्तों अन्त में आपसे एक अनुरोध आप पताईए कि क्या भारतिय कैलेंडर के हिसाब से यानी राष्ट्रिय शक समबत एवं विक्रम समबत कैलेंडरों के आधार पर तीसरी सहस्राब्दी की शुरुवात हो चुकी है या नहीं आप सोचिये चलिए हम आपको बता देते हैं कि दिसंबर सन 1999 में राष्ट्रिय शक समबत वर्ष 1921 है और विक्रम समबत वर्ष 2056 है अब बताईए कि भारतिय कैलेंडरों के हिसाब से तीसरी सहस्राब्दी शुरू हो चुकी है या नहीं आप अन्य भारतिय कैलेंडरों की वर्टमान तिथी भी पता कीजिए और देखिए के उन कैलेंडरों में तीसरी सहस्राब्दी शुरू हो चुकी है या नहीं तीसरी सहस्राब्दी में अभी कितने वर्ष शेश है नई सहस्राब्दी का आगमन अभी आप सुन रहे थे रंगोली बालपत्रिका के अंतरगत C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तोत ये कारिक्रम विशय परिकल्पना, प्रोफेसर P.K. भटाचार्य, कारिक्रम संचालन, निर्मान परामर्ष, एवं आलेक, प्रभु दयाल खटर कलाकार, जयमिनी कुमार, राश्री जिवेदी, सुष्मा कौशेक, आशीश बक्षी, तथा प्रविण शर्मा द्वन्यंकन सतीश लाडे, निर्मान सहयोग दाव दयाल चतरवेदी, तथा निर्मान एवं प्रस्तुती वंदना अरिमर्दन